दोस्तो आज बनाएंगे साम की चाय के साथ कुछ टेश्टी कुरकुरा खाना हो तो ये नास्ता जरूर बनाए एक तम छटपट बनेंगे और एक तम खास्ता बनेंगे कुरकुरे बनेंगे एक बार इसे बना कर महीनों तक इसे अश्टोर कर सकते हैं इसे बना कर मेहमान को दे चृता नया है इसे बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए इसे एक बार क्यों ना बनाया जाए च्छी लगए तो पूलीज लाइक करें चैनल पर नए तो चैनल को सुस्क्राइब करें वे लाइकर को जरूर दबाये इस टेश्टी कुरकुरा नास्ता को बनाएंगे मैदे से चा इसमें नमक डालेंगे, तो नमक अपने स्वाद अनुसार कम जादा कर सकते हैं, और इसमें चुटकी भर डालेंगे बेकिंग सोडा, और यहां पर अब इसे थोड़ा सा मिक्स करकर बीच में गठा कर लेते हैं, और मोयन के लिए डालेंगे, इसमें 3-4 चमच तक रिफाइन त तो थोड़ा सा गरम करके लेंगे, इससे जो हमारे नास्ते हैं वो क्रांची बनेंगे, अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, तो 500 ग्राम मैदे में 4-5 चमच अगर रिफाइन तेल डालेंगे, तो यह एक तम अच्छी तरह से मोयन हो जाएंगे, और यहां पर 2-3 मि तक मसल मसल कर मिक्स कर लेना है, इसे मिक्स कर लिये हैं, अब इसमें पानी डाल कर इसे गूत लेना है, तो जब इसे गूतेंगे, तो थोड़ा सा हाड़ी गूतेंगे, एक बार में जादा पानी नहीं डालेंगे, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, तो दो की तरह इसे घूत लेना है, जादा सोप्ट नहीं घूतने हैं तो आप दो तायार है अब इसमें से थोड़ी सी बड़ी ले लेते हैं अब इसमें रोटी बनाते हैं उसलेशंनाइस साइज पर इसे हलके हलके इसे जितना पतला बना सके उतना पतला इसे बेल लेना है यहां पर इसे बड़ी रोटी की तरह बेल लिये हैं और एक तम पतला ही बेले हैं तो यहां पर देखिए एक तम पतला बेले हैं अब यहां पर एक चाकू लेंगे चाकू से किनारे साइड को काट ल इसे दूसरी लोई में डाल कर इसे बेल लेना है, अब यहां पर चाकु से इसके पीसे बनाएंगे तो यहां पर डेढ या दो इंची के स्कुलिक्षें रखेंगे यहां पर इसतर भी साइज में काथ लेते हैं, और किनारे–स इंहले हैं तो इसे भी हटा लेते हैं और दुसरी फीमें डाल पाल लेंगे यह तुछी तरफ से भी इसे उसी तरीके से धी काट लेएं है यह यहां पर के ईयद कहां फीष हाथों में इसद्रा से रख लेंगे अब इसके डिजाइन बनाने पल्के से चपीच लेंगे बरनीचा जगाँ मनें लग ढूर और बमने काइप कुरादा थीमसीं। तेखिए डिजाइन बनाना कितना आसाल है धुर्ट सभी किनारों में पाली लगा लेंगे और यहां पर एक किनार को डिए पीशीप मेरी दुध AHT दूसरेAbИ दें यहां को हो भी अपूजीट शैड्ट में ओड़ेंगे तो इसी तरीके से बना लेंगे तो सभी को इसी तरीके से बना कर तयार कर लेगे अब इसे फ्राइय करने के लिए गैंस पर कडाहई..? उसमें तेल डालेंगे तेल गरम होने के बाद इन पीसेंस को डालेंगे एक बार में जादा नहीं डालेंगे और इसे एव मीडियम फिलेम फे फ्राइय करेंगे सुनारा णि róż को ने तक और इसे उलट पलट करके इस चलाते रहेंगे तीन शेल मिन्ट Respect में लगते हैं इसे फ्राइअ कोने में और फ्राय किने में Alfreshalten के सुनारा कलर होने तक प्राय करेंगे सुनारा कलर हो गया है तो इसे जंज्रे से थोड़ा सा तीछा करuite धरेंसी चापने लेंगे इसे आप साम की चाय के साथ खाएं या फिर सफर में ले जाएं इसे बना कर अगर मेमान को देंगे तो मेमान भी पुछेंगे इसे कैसे बनाया और यहां पर देखें देखने में यह कितना कुरकुरा और सुन्दर लग रहा है इसे आप एक बार जरूर बना कर देखिएगा रेस्पी मेरी अच्छी लगे फ्रेंज मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें और यह आइकन को जरूर दबाएं यहाँ पर देखें एक पीस को तोड़ कर दिखाते हैं एक दम क्रंची बने हैं तो इस तरीके से आप एक बार जरूर बना कर देखिए वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में